बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ जो रेसिपी शेयर कर रही हूँ वो है लोडेड चीज़ फ्राइज़। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार और घर में बहुत आसानी से बन जाने वाली ये रेसिपी है। और अक्सर लोग बाहर से लेकर आते हैं। आप घर के अंदर उन्हीं पैसों के अंदर आपकी पूरी फैमिली खा सकती है जितना आप बाहर से लेकर आते हैं। इसके लिए मैंने लिए हैं दो आलू, ये बड़े साइज़ के आलू थे और इन्हें हमें लंबाई में कट कर लेना है। जिस तरह से हम पोटैटो चिप्स बनाते हैं, फिंगर चिप्स बनती है ना, इस तरह से हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। और कटिंग करके आलूओं को हमें दो से तीन पानियों में धो लेना होगा ताकि इनमें जो भी स्टार्च वगैरह होता है वो निकल जाना चाहिए, वरना क्या है आपकी चिप्स काली पड़ जाएगी और अच्छी नहीं बनेगी। हमें लेना होगा एक खाने का चम्मच कॉर्नफ्लोर, ये इसको क्रिस्पी करता है और हमारे फ्राइज़ अच्छे बनते हैं। तो एक चम्मच लेके अच्छे से आलूओं के ऊपर लगा दें, यानी कोट कर दें। ऑयल मैंने गरम करने रख दिया है। ऑयल हमें थोड़ा तेज़ गरम चाहिए होगा और इस तरह से हम आलूओं को डालते जाएंगे ऑयल में। देखें गैस को हमें तेज़ ही रखना होगा और इनको फ़ौरन से हमें अभी चलाना नहीं है। अभी इनको हम दो से तीन मिनट इसी तरह से पकने देंगे। देखें ये एक तरफ से थोड़ा फ्राई हो गए, अब इनको हम चलाएंगे, ज़्यादा नहीं चलाना होगा, बस इसी तरह से थोड़ा सा ऊपर नीचे कर देंगे। देखें अब ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब इन्हें हम चलाते हुए अच्छा सा क्रिस्पी कर लेंगे। और देखें ये हमारे फ्राई हो गए, अब इन्हें हम निकाल लेंगे। अब इसका हम चीज़ सॉस तैयार करेंगे। और देख सकते हैं आप कलर भी ख़राब नहीं हुआ है और काफ़ी क्रिस्पी बने हैं। एक खाने का चम्मच मैंने लिया है बटर। वैसे बटर के साथ ये बहुत अच्छा बनता है, ना हो तो आप घी ले लें। और एक खाने का चम्मच लेंगे हम मैदा। और गैस को यहाँ पर हम कम ही रखेंगे। और ये ख्याल रखिएगा कि जलने नहीं चाहिए मैदा को, बस इसको आपने एक मिनट करीब भूनना है, इसमें अच्छी सी खुशबू आ जाए। देखिए मैदा को हमने एक मिनट करीब भून लिया है, अच्छी सी खुशबू आने लगी है। अब इसी वक्त डालेंगे हम दूध। दूध हमने यहाँ लिया है एक कप। एकदम से हमें दूध नहीं डालना है वरना इसमें लम्स पड़ जाएंगे। पहले हमें इस तरह से थोड़ा दूध डाल के मिक्स कर लेना है। देखिए तमाम दूध मैंने डाल दिया है। इसी वक्त डाल देंगे हम लाल मिर्च का पाउडर। ये छोटा चम्मच है, हाफ टी स्पून लिया है। नमक लेंगे हम सिर्फ क्वार्टर टी स्पून, ज़्यादा नहीं, हो सके तो इससे भी कम ही लीजिएगा। इन्हें भी अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। अब डालनी है मोज़रेला चीज़। ये मैंने हाफ प्याली ली है।
और साथ ही डालेंगे एक खाने का चम्मच क्रीम, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अच्छे से मिक्स कर लेना है। चीज़ और क्रीम डाल के भी हमें दो से तीन मिनट इसी तरह से पका लेना है। थोड़ा सा थिक हो जाए सॉस, इतना हमें पकाना होगा, ज़्यादा थिक नहीं करना होगा क्योंकि बाद में ये बहुत थिक हो जाता है और ये जमने लगता है। ये ज़रूर ख्याल रखिएगा। ये बिल्कुल परफेक्ट है। अब यहाँ पर हम गैस को बंद कर देंगे। आप नमक ज़रूर चख कर देख लें, अगर आपको कम लगता है तो आप इसमें डाल सकते हैं, क्योंकि हमने चीज़ डाली है, चीज़ में भी नमक होता है, इसीलिए मैंने कम डाला था नमक। अब चिप्स को हम डाल देंगे बोल के अंदर। चिप्स को मैंने फ्राई करने के बाद थोड़ा सा यानी एक चुटकी करीब नमक लेके उसको अच्छे से मैंने चिप्स पे लगा दिया था, क्योंकि चिप्स हमारी फीकी थी। ज़्यादा नमक नहीं लगाना क्योंकि हमारे सॉस में भी नमक है। और साथ ही हमने जो सॉस बनाया था वो डाल देंगे। जितना कम जितना ज़्यादा आपने खाना हो आप उसके हिसाब से डाल सकते हैं। थोड़ी सी हम ओरिगेनो डाल देंगे और थोड़ी सी हम चिली फ्लेक्स यानी कि कुटी मिर्चें, इससे हम गार्निश कर देंगे। चीज़ी loaded fries बनके तैयार है और ये बहुत ही मज़ेदार लगते हैं और बहुत ही टेस्टी बनते हैं। अगर आप चाहें तो उसके ऊपर आप चीज़ के स्लाइस भी रख सकते हैं और फिर इसे आप माइक्रोवेव कर दें या अवन में रख दें। मगर अवन या माइक्रोवेव हर घर में नहीं होता है, तो आप इस तरह से सॉस बनाएं और इस तरह से डालेंगे तो वही फ्लेवर आएगा जो चीज़ मेल्ट होने के बाद आता है, बल्कि उससे भी अच्छा ये फ्लेवर आता है। बहुत ही टेस्टी बनते हैं ये।